हाँ जी, हाँ जी, गुड आफ्टरनून जी, स्वागत है जी सभी का। हाँ जी, अभिषेक पराशर जी, राम राम। Spider ji good afternoon, very good afternoon. Sonali Mehra ji beautiful video. सभी का दोस्त भाइयों बहनों दोस्तों सबका बहुत बहुत स्वागत है। A very warm welcome to all. Gitanshu ji very good afternoon. और हाँ जी, शुरू करने से पहले ना आपके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हमारा ये बैच है, ऑनलाइन बैच है जो HP Patwari के लिए है, ठीक है जी, जिसके अंदर आपको 190 प्लस वीडियो लेक्चर मिलेंगे, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, जो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स के अंदर होगा। वीकली आपको लाइव डाउट सेशन मिलेंगे और कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा पीडीएफ के रूप में। 2500 प्लस आपको जो है प्रैक्टिस एमसीक्यूज जो है हम देंगे और इसके अंदर आपको टेस्ट सीरीज भी इंक्लूड रहेगी, ठीक है। अनलिमिटेड इसकी वैलिडिटी रहेगी, जिसकी फीस मात्र जो है थ्री थाउजेंड रुपीज़ जो है आपके लिए रहेगी। और ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं और ठीक है जी, इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, ठीक है जी, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। Dark knight ji, Rohit Kumar ji, real world ingenious Vicky, सभी को गुड आफ्टरनून, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है आपके लिए, ये चीज़ है मात्र तीन हज़ार रुपये में जो है ये आपके लिए कोर्स है, ऑनलाइन बैच है पटवारी के लिए, तो ठीक है जी, इसको थोड़ा सा जो है ध्यान दीजिए। राधे राधे जी, उत्तम शर्मा जी। चलो आज का हमारा जो लेक्चर है वो शुरू करते हैं, जिसमें हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो है, इसमें हमें बता रहा है करेक्ट स्टेटमेंट जो है कौन सी है। Baba Farid was a contemporary of Akbar, Saint Kabir was greatly influenced by Baba Farid. अब मध्यकालीन भारत में कई सारे ऐसे सूफी बंदों का जिक्र आता है, जिनमें से एक शेख फरीद भी थे, ठीक है, जिनके अंदर रियल वर्ल्ड जी, आप जो ये नंबर दिया हुआ है ना, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके जो है अपनी क्यूरी जो है कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है, कुछ भी पूछ सकते हैं, इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर लीजिए, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। चलो क्वेश्चन पर वापस आते हैं। पहला सवाल था, पहली स्टेटमेंट थी कि बाबा फरीद जो है वो कंटेम्प्ररी थे अकबर के, क्या ये करेक्ट है? दूसरा, सेंट कबीर जो है वो ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड थे बाबा फरीद से, वो बहुत ज्यादा प्रभावित थे शेख फरीद या बाबा फरीद से।
तो हमारे पास इसका आंसर क्या है जी? डी। दोनों ही स्टेटमेंट जो है रॉन्ग है, दोनों ही करेक्ट नहीं है। डी जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब बाबा फरीद जो है 1173 में पैदा हुए थे शकरगंज, जो आज पाकिस्तान के अंदर है जगह, ठीक है। फिर वो काबुल गए, काबुल से फिर वो आए पंजाब। ये जो है सूफीज्म का चिश्ती ऑर्डर फॉलो करते थे, चिश्ती ऑर्डर, ठीक है जी। और पाइनियर थे सूफी मूवमेंट के, पंजाबी के अंदर इन्होंने अपने कलाम लिखे, ठीक है जी। इसके बाद ठीक है, फरीद जो है मोस्ट फेमस उनके जो डिसिपल थे वो निजामुद्दीन औलिया थे, ठीक है। निजामुद्दीन औलिया वो भी चिश्ती सिलसिले को बिलोंग करते थे। निजामुद्दीन औलिया जिनके नाम पर दिल्ली का पुराना रेलवे स्टेशन है, ठीक है, हजरत निजामुद्दीन औलिया। तो इनके जो डिसिपल है वो कबीर नहीं, शेख निजामुद्दीन औलिया थे, ठीक है जी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला ये स्टेटमेंट जो स्टेटमेंट जो है वो धौलावीरा के रिगार्डिंग है। धौलावीरा, गुड आफ्टरनून जी नमीशा शर्मा जी। धौलावीरा के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट्स है हमारे पास। पहली कि जो धौलावीरा की वॉल्स हैं वो सैंडस्टोन और लाइमस्टोन से बनी हुई है, मड ब्रिक्स की जगह, जो जबकि जो मड ब्रिक्स हैं वो और बहुत सारी हड़प्पा साइट्स के अंदर है, जबकि धौलावीरा जो है, धौलावीरा की साइट्स जो है, जगह जो है, वॉल्स है वो सैंडस्टोन या लाइमस्टोन से बनी हुई है। दूसरा कि धौलावीरा के अंदर बहुत सारे जो इंसानों के पुराने मॉर्टल रिमेन्स हैं, अवशेष हैं, वो मिले हैं। तीसरा, ये ज्वेलरी का हब रहा है, ठीक है, ज्वेलरी का हब भी जो है ये रहा है। हमें क्या बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है इनके अंदर से, करेक्ट, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है कौन सी है। हाँ जी, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है कौन सी है। आंसर क्या है जी हमारा? सी, करेक्ट स्टेटमेंट है पहली और तीसरी, दूसरी नहीं है, पहली और तीसरी जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है इसके अंदर, ठीक है। धौलावीरा के रिगार्डिंग ये जो साइट है इसके अंदर सिटाडेल है, मिडिल टाउन है, लोअर टाउन है। सिटाडेल का मतलब है इसकी जो वॉल्स है वो सैंडस्टोन और लाइमस्टोन से ही बनी हुई है, जबकि बाकी हड़प्पा की साइट्स मड ब्रिक से बनी होती थी, ठीक है, गारे की उससे। बाकी जितने भी ग्रेव्स थी, कब्रें थी हड़प्पा के अंदर, ठीक है जी, उनके अंदर कुछ ना कुछ मिला था, बट यहां पर कोई भी इंसान के जो है अवशेष, बचे हुए अवशेष वो नहीं मिले थे धौलावीरा के अंदर, यहां पर नहीं मिले थे, ठीक है जी। सो वो गलत हो जाती है स्टेटमेंट। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमें बताना है इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। पहला, चारबाग एक पर्शियन स्टाइल गार्डन लेआउट है, चारबाग पर्शियन स्टाइल एक गार्डन लेआउट है। दूसरा, ये जो स्टाइल है इसको इंडिया के अंदर लेकर आए थे तुगलक्स, ये भी मिडीवल हिस्ट्री का क्वेश्चन है।
चार बाग एक पर्शियन स्टाइल गार्डन लेआउट है और इस स्टाइल को इंडिया के अंदर लेकर आए थे तुगलक। ये मध्यकालीन भारत के आर्ट एंड कल्चर के साथ रिलेटेड क्वेश्चन है जो अक्सर एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, क्योंकि मध्यकालीन भारत का आर्ट एंड कल्चर जो है वो बहुत ज्यादा फेमस रहा है, खास करके मुगलों का, जिसका आप देख ही सकते हो जो ये इनकी बिल्डिंग्स बनाई हुई हैं उनका आज भी जो है वो वैसी की वैसी खड़ी है बिल्डिंग्स। हाँ, आंसर क्या है जिसका? ए, वन ओनली। पहली स्टेटमेंट करेक्ट है। चार बाग जो है ये पर्शियन स्टाइल गार्डन लेआउट तो है, बट इसको इंडिया के अंदर तुगलक नहीं लेकर आए, ठीक है जी, ये गलत हो जाता है। इसको यहां पर लेके आए मुगल, ठीक है। पर्शियन स्टाइल गार्डन लेआउट है जो मेन बिल्डिंग होती है सेंटर के अंदर रखी जाती है, चारों तरफ जो है चार रास्ते होते हैं, चार बाग, ठीक है जी, ठीक है जी। चलो आगे चलें। Next, who composed Ramcharitmanas a Hindu epic poem? एक हिंदू महाकाव्य रामचरितमानस की जो रचना है वो किसने की थी? कबीरदास, गोपाल दास, तुलसीदास या वीरदास? हाँ जी, कबीरदास, गोपाल दास, तुलसीदास या वीरदास। रामचरितमानस, हाँ जी। आंसर क्या है जी हमारे पास इसका? सी, तुलसीदास, तुलसीदास, ठीक है जी, सी आंसर है। आंसर क्या है जी? तुलसीदास। अब जो रामचरितमानस है, the poem was written in the sixteenth century Awadhi language के अंदर। ये याद रखना, कई बार लैंग्वेज के ऊपर भी सवाल पूछ लिया जाता है, ये बात भी हमें ध्यान रखनी है। कई बार लैंग्वेज के ऊपर भी पूछ लिया जाता है अवधि ओरिजिनली। ये सात चैप्टर्स के अंदर डिवाइडेड है, जिसमें लॉर्ड राम, भगवान राम की बर्थ से लेकर अयोध्या के राजा बनने तक की जो है कहानी है, ठीक है जी। रामचरितमानस जो है बेस्ड है Ramayana, based on the Ramayana, Valmiki की जो ग्रेट एपिक है, ठीक है जी। चलो, तुलसीदास एक ब्राह्मण थे जिनका ओरिजिनल नेम था Ram Bola Dubey. Composed Ramcharitmanas on the bank of Ganga, Varanasi में, वाराणसी में, ठीक है जी। ये कॉन्टेम्पररी थे किसके? अकबर के, ठीक है। और अब्दुल रहीम खाने खाना जो अकबर के नौ रतन थे उनमें से एक के ये कांस्टेंट टच के अंदर थे, जो अकबर के कमांडर बैराम खान का लड़का था, ठीक है। Next, Humang Leela, the traditional form of theatre celebrated in which of the following states? चलो नेक्स्ट हमारे सामने सवाल है कि ह्यूमंग लीला एक इंडिया का पारंपरिक थिएटर है, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है अभी, वो किस राज्य का है? बिहार का, असम का, मणिपुर का या राजस्थान का? हाँ जी, ह्यूमंग लीला।
थिएटर का पारंपरिक रूप है जो किस स्टेट को बिलोंग करता है? हाँ जी, आंसर क्या है जी हमारे सामने इसका? सी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ठीक है, next, consider the following facts. अब यहां पर किस वाइसरॉय की बात हो रही है हमें वो बताना है। यहां पर हम किस वाइसरॉय की जो है बात कर रहे हैं, किस वाइसरॉय का जो है जिक्र कर रहे हैं। ये जो वाइसरॉय है, ठीक है जी, इन्होंने ब्रिटिश एक एक्सपीडिशन भेजा तिब्बत के अंदर, ठीक है, ताजमहल की रिस्टोरेशन का काम किया और इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स आईसीसी उसको फाउंड किया। ठीक है, Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Chelmsford या लॉर्ड इरविन। लॉर्ड रिपन, ठीक है, हाँ, Younghusband mission to Tibet. Answer क्या है जी? बी, लॉर्ड कर्जन। चलो आगे चलते हैं। ठीक है, एक पुलिस कमीशन अपॉइंट किया सर एंड्रयू फ्रेजर के अंडर, यूनिवर्सिटी कमीशन बनाया, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट जिससे पास हुआ, department of commerce and industry बनाया, Calcutta corporation act, monument preservation act, Bengal की पार्टीशन 16 अक्टूबर 1905 को, कर्जन किचनर विवाद के अंदर भी फंसे, यंग हस्बैंड मिशन भेजा तिब्बत में। ठीक है जी, ये सारे काम जो है इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स भी फाउंड किया 1901 में। ठीक है, तो ये सारे काम किसके जिम्मे आए? लॉर्ड कर्जन। आगे चलते हैं, next, what is the significance of Sabarmati Ashram in the modern history of India? ठीक है, भारत के आधुनिक इतिहास में साबरमती आश्रम का क्या महत्व है? साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम पहला कि ये लास्ट रेजिडेंस था महात्मा गांधी का, दूसरा सॉल्ट सत्याग्रह यहीं से शुरू हुआ था, तीसरा इसको नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया इंडियन गवर्नमेंट ने, इसको नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया है। हाँ जी, हाँ जी, करेक्ट आंसर क्या है जी हमारा? बी। दूसरी और तीसरी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, पहली करेक्ट नहीं है। ठीक है जी, ठीक है, ये हो गया। Next, consider the following statement regarding Vijayanagar ruler Krishna Deva Raya. Krishna Deva Raya के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट्स बतानी है।
करेक्ट स्टेटमेंट बताओ इनमें से कौन सी है। पहला, कृष्ण देव राया जो है वो सलुवा डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, ठीक है। हाँ, दूसरा, इन्होंने हराया बीजापुर के सुल्तान को, गोलकुंडा के सुल्तान को और बहमनी ऑफ सल्तन, बहमनी सल्तनत को, उनको हराया, ठीक है। दूसरा, great south Indian mathematician Nilakantha Somayaji इनके दरबार के अंदर यानी इनके एम्पायर के अंदर ही रहते थे, ठीक है। आंसर क्या है जी हमारा? बी, टू एंड थ्री, ठीक है। सलुवा डायनेस्टी को नहीं बिलोंग करते थे, ठीक है जी, तलुवा डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। बहुत सारे टाइटल दिए गए इन्हें, जैसे कन्नड़ा राज्य रामा रमाना, आंध्रा भोजा, मुरु राया गंडा और डोमिनेंट रूलर थे, ठीक है जी। पोर्टुगीज ट्रेवलर डोमिनिंगो पेस इनके समय में जो है यहां पर विजिट किया। फर्नांडो नूनिस भी विजयनगर एम्पायर में इनके समय में ही जो है आया, ठीक है। हाँ ठीक है, और आगे चलते हैं। Next, consider the following statement about the treaty of Alinagar. Alinagar की, ठीक है, ट्रीटी के बारे में स्टेटमेंट्स बताइए, करेक्ट स्टेटमेंट अलीनगर की ट्रीटी के बारे में। पहला, कि ये जो ट्रीटी है ये साइन की गई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उनकी तरफ से रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल का नवाब, बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला, पहली स्टेटमेंट। दूसरी, ये जो ट्रीटी है इसने कलकत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया, ठीक है, उनके प्रिविलेजेस के अंदर चला गया और उनको परमिशन मिल गई कि वो टाउन को फोर्टिफाई कर सकते हैं, यानी उसकी किलेबंदी कर सकते हैं शहर की, और सिक्के छाप सकते हैं वहां से, ठीक है। और बताना है कि इनमें से कौन सी जो स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट है, कौन सी स्टेटमेंट जो है इनके अंदर से वो करेक्ट स्टेटमेंट्स है। हाँ जी, ट्रीटी ऑफ अलीनगर, अलीनगर की संधि के बारे में आंसर क्या है जी हमारा इसके अंदर से? सी, दोनों स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, बोथ वन एंड टू, दोनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं, ठीक है। 9 फरवरी सतारह सौ सत्तावन को ये साइन हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट, अनंगपाल टू, ग्यारहवीं शताब्दी के राजा अनंगपाल द्वितीय के संबंध में करेक्ट स्टेटमेंट्स बताइए, ठीक है। अनंगपाल, अनंगपाल के बारे में पहला, अनंगपाल द्वितीय जो थे वो गुर्जरा प्रतिहारा डायनेस्टी वंश को बिलोंग करते थे, जो प्रेजेंट डे दिल्ली और हरियाणा बनता है, जिनका राज्य प्रेजेंट डे आज का दिल्ली और हरियाणा है। दूसरा, इन्होंने दिल्ली को इनका प्रेजेंट नाम दिया जो आज नाम है दिल्ली, ठीक है। तीसरा, ये बैटल ऑफ तराइन जो है उसके साथ भी संबंधित है, बैटल ऑफ तराइन के साथ भी जो है ये संबंधित रहे हैं। हाँ जी, क्या आंसर आएगा?
आंसर क्या है जिसका? बी टू ओनली, ठीक है, टू ओनली। ये भी गलत है और ये भी गलत है, ठीक है, टू ओनली, ठीक है। ये तोमर डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, गुर्जरा प्रतिहारा को नहीं, ठीक है। जो प्रेजेंट दिल्ली और हरियाणा के ऊपर जो एरिया बनता है, आठवीं और बारहवीं सेंचुरी जो अर्ली मिडीवल इंडिया, ठीक है। और अनंगपाल तोमर जो है succeeded by his grandson Prithviraj Chauhan, जिन्होंने, ठीक है, बैटल ऑफ तराइन पहली में गौरी को हराया था, ठीक है। तोमर डायनेस्टी ने अपनी कैपिटल शिफ्ट की थी आठवीं सेंचुरी में ढिलिकापुरी, जिसको आज दिल्ली कहा जाता है, ठीक है जी। सो प्रेजेंट नेम जो है उसको रिपॉपुलेट किया इन्होंने, सो दैट्स वाई बी जो है इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं, next, in the context of ancient Indian society which one of the following terms does not belong to the category of other three, ठीक है, बताइए। चलो, प्राचीन भारतीय समाज के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा एक शब्द अन्य तीन की श्रेणी से संबंधित नहीं है? गोत्रा, कुला, कोसा या वंशा। हाँ जी, गोत्रा, कुला, कोसा या वंशा। प्राचीन भारतीय समाज के संदर्भ में एक ऐसा इनमें से, यानी सिंपल हम जैसे ढूंढते हैं ऑड वन आउट, एक ऐसा है जो तीनों के साथ रिलेटेड नहीं है, बाकी तीनों एक कैटेगरी के अंदर फॉल करते हैं। हाँ जी, तो क्या आंसर आएगा इसका? क्या आंसर आएगा? आंसर क्या आ गया जी इसका? C, Kosa. C is the correct answer, C is the correct answer, ठीक है जी। कोसा जो है वो ट्रेजरी के लिए यूज किया जाता है, खजाने के लिए, कोष से, कोष समझते हो ना, कोष, ठीक है, कोष से कोसा। बाकी तीनों जो है वो फैमिली के साथ रिलेटेड है, गोत्रा, कुला, कुल जिसे बोलते हैं, वंश से वंशा, वंश, ठीक है, समझे? तो आंसर क्या था इसका? सी। आगे चलते हैं। Consider the following statement regarding Kakatiya dynasty. Kakatiya वंश के बारे में निम्नलिखित स्टेटमेंट जो है करेक्ट स्टेटमेंट बताइए काकतीयाज के बारे में। पहला कि जो काकतीया डायनेस्टी थी वो पांचवी और छठी सेंचुरी में जो है उभर कर आती है, पांचवी और हाँ कीर्ति बराड़ जी वेरी गुड आफ्टरनून, ठीक है। दूसरा, ये रूल करते थे ईस्टर्न डेक्कन जो एरिया है उसके ऊपर, जो प्रेजेंट डे तेलंगाना और आंध्र प्रदेश बनता है प्रेजेंट डे। आज का अगर हम देखे जाए तो आंध्रा और तेलंगाना बनता है। तीसरा, काकतीयाज के अंडर जो कास्ट सिस्टम है वो इतना ज्यादा सख्त नहीं था और इसको इतनी ज्यादा सामाजिक महत्व जो है वो नहीं दिया जाता था। हाँ जी, क्या आंसर आएगा?
हाँ जी, क्या आंसर आएगा इसका? करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है रिगार्डिंग काकतीयाज। आंसर क्या आ गया जी हमारा? बी। दूसरी और तीसरी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ठीक है जी। पहली स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट नहीं है, काकतीयाज इतनी जल्दी नहीं हुए हैं, ठीक है। ये काकतीयाज का एरिया है, ये इस एरिया के ऊपर रूल करते थे, जो प्रेजेंट डे तेलंगाना, आंध्रा, ये सारा एरिया बनता है, ठीक है। इस एरिया के ऊपर जो है ये एरिया सारा, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है जी। Next, consider the following statement regarding Pandit Madan Mohan Malviya. Madan Mohan Malviya के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट्स बताइए, मदन मोहन मालवीय के बारे में, ठीक है। पहला, ये जो है प्रेसिडेंट नहीं रहे कभी भी आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के, पहली स्टेटमेंट। दूसरी, ठीक है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था दूसरे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के अंदर, दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन था। तीसरा, ये एक सोशल रिफॉर्मर थे, यानी सामाजिक सुधारक जो है कार्यकर्ता थे, जिन्होंने अनटचेबिलिटी, जात पात, छुआछूत का विरोध किया। और ये टेम्पल एंट्री जो दलित की थी, दलित को मंदिरों के अंदर घुसने नहीं दिया जाता था, टेम्पल एंट्री बैन थी उनकी, ठीक है, तो उसके फेवर में भी ये है जो संघर्ष करते थे, ठीक है। आंसर क्या है जी हमारा इसका? डी, टू एंड थ्री। चार बार प्रेसिडेंट रहे हैं, ठीक है जी। बाकी दोनों स्टेटमेंट जो है, दूसरी और तीसरी जो है वो करेक्ट है, ठीक है जी। चलो आगे चलते हैं मदन मोहन मालवीय के बारे में, ठीक है। प्रेसिडेंट रहे हैं चार बारी, भारत रत्न मिला है मरणोपरांत पोस्टुमसली 2014 में। एडिटर रहे हैं हिंदी मैगजीन हिंदुस्तान के नाम से, ठीक है। एडिटर रहे हैं इंडियन ओपिनियन के 1889 में, हिंदी वीकली अभ्युदय भी शुरू किया, इंग्लिश डेली न्यूज़पेपर लीडर भी शुरू किया और एक हिंदी न्यूज़पेपर मर्यादा भी शुरू किया, ठीक है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी फाउंडर थे, ठीक है, और वाइस चांसलर भी रहे उसके उन्नीस सौ उनतालीस तक, ठीक है। मुस्लिम्स के सेपरेट इलेक्टोरेट का विरोध किया और लखनऊ पैक्ट का भी विरोध किया विरोध किया। खिलाफत मूवमेंट का भी जो है कांग्रेस के पार्टिसिपेशन का भी विरोध किया। दूसरे गोलमेज सम्मेलन के अंदर शामिल रहे 1931 में। गंगा महासभा शुरू की, ठीक है, जो गंगा के ऊपर बांध बनते हैं, डैम्स बनते हैं, उसका विरोध किया, ठीक है। सोशल रिफॉर्मर भी थे, ठीक है। कालाराम टेम्पल के अंदर नासिक में दलित्स की टेम्पल एंट्री के लिए काम किया। एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई श्री मथुरा वृंदावन हसनंद गोचर भूमि वृंदावन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा जो क्वेश्चन है वो है जी प्रयाग प्रशस्ति के बारे में। प्रयाग प्रशस्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और करेक्ट स्टेटमेंट बताइए प्रयाग प्रशस्ति के बारे में।
ठीक है, इसको कंपोज किया गया है जी संस्कृत के अंदर। किसने कंपोज किया है जी? नागसेना ने। ठीक है, नागसेना। दूसरा, it describe the circumstances of Samudragupta. यह समुद्र गुप्ता के बारे में बताता है, उसका accession, military campaign north India के अंदर, उत्तर भारत में और डेक्कन के अंदर। ठीक है, तो बताइए ये जो प्रयाग, प्रयागा, प्रयाग प्रशस्ति है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? हाँ जी, नमीशा जी कह रहे हैं दोनों ही राइट है। <coughs> चलो आंसर क्या है जी हमारा? बी, टू ओनली। ठीक है, टू ओनली, केवल दूसरी स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट है, पहली जो है ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। ठीक है जी, जो प्रयाग प्रशस्ति है जिसे इलाहाबाद पिलर भी कहा जाता है, पिलर इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है, यानी इलाहाबाद के अंदर एक पिलर के ऊपर इंस्क्रिप्शन लिखी गई है जिसे प्रयाग प्रशस्ति का नाम दिया गया है। ठीक है जी, ये संस्कृत के अंदर कंपोज किया किसने किया? हरिसेना ने। जो कोर्ट पोएट थे, कोर्ट पोएट किसके थे? समुद्र गुप्ता के, जो मोस्ट पावरफुल रूलर रहे हैं गुप्ताज के चौथी सेंचुरी में। ठीक है जी, इसी पिलर से समुद्र गुप्ता के जो राज है उसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है वो मिलती है। ठीक है जी, डन, आगे चलते हैं। Next, among the following the latest to form was. अब हमारे पास यहां चार ऑर्गेनाइजेशन है, इनमें से सबसे बाद में यानी सबसे लेटेस्ट, सबसे नवीनतम कौन सी ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुई थी? British East India, British India, Bombay Association, Madras Mahajan Sabha या ईस्ट इंडिया एसोसिएशन लंदन। हाँ जी, डिम्पल राजपूत जी, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिलेगा। हाँ जी, स्पाइडर जी कह रहे हैं कोई बात नहीं, सी और डी। सबसे लेटेस्ट का मतलब कि जो सबसे बाद में, सबसे नवीनतम जो है, सबसे बाद में फॉर्म हुई है। आंसर क्या है जी हमारा? सी, मद्रास महाजन सभा। सी, मद्रास महाजन सभा। इन चार ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर ये सबसे लेटेस्ट जो फॉर्म हुई है। ठीक है, ये अर्ली पॉलिटिकल एसोसिएशंस हैं, ठीक है, जो इंडिया में ऑर्गेनाइज हुई, मतलब इसको हम प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशंस भी कहते हैं, प्री कांग्रेस, कांग्रेस से पहले की बनी हुई ऑर्गेनाइजेशंस बहुत सारी एक दूसरे के साथ मर्ज हो गई थी। ठीक है, इनमें जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है अठारह सौ इक्यावन में हुई, बॉम्बे अठारह सौ बावन में हुई दादा भाई नौरोजी ने, मद्रास नेटिव अठारह सौ बावन में, मद्रास महाजन सभा अठारह सौ चौरासी में हुई सबसे बाद। ठीक है, मद्रास महाजन सभा, मद्रास महाजन सभा। ठीक है, चलो आगे चलें। Next, who among the following social reformer published the journal Kudiyarasu? निम्नलिखित समाज सुधारकों में से किसने कुडियरासु पत्रिका प्रकाशित की? ठीक है, हाँ जी, सी एन मुदलियर, नारायणा गुरु, रामास्वामी नाइकर या सीवी रमन पिल्लई। हाँ जी, ये किसने जो है प्रकाशित की? नाइकर पेरियार के नाम पे बहुत सारी चीजें हैं साउथ के अंदर, खास करके केरला के अंदर। ठीक है, आंसर क्या है? सी। और यूनेस्को ने भी कई सारे अवार्ड दिए हैं रामास्वामी नाइकर पेरियार को। ठीक है, सी। रामास्वामी नाइकर पेरियार, पॉपुलरली इन्हें पेरियार के नाम से जाना जाता है, इंडियन सोशल रिफॉर्मर थे, एक्टिविस्ट थे, जिन्होंने सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट शुरू की और द्रविड़ा कज़गम शुरू किया। कुडियरासु, ठीक है, इनकी एक क्रिएशन थी, इंग्लिश के अंदर भी ट्रांसलेट हुई है, Tamil weekly magazine published by Periyar to propagate his ideas. ठीक है, आगे चलते हैं। Next, what was the purpose behind the setting up of Shore committee? एक शोर समिति की स्थापना की गई थी, वो शोर समिति को स्थाप-, स्थापित करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, मॉडर्न इंडिया का सवाल है, आधुनिक भारत का मॉडर्न इंडिया से है ये क्वेश्चन। तो क्या वो प्रिंसली स्टेट्स जो थी इंडिया में, प्रिंसली स्टेट्स के साथ अपने रिश्ते जो है सुधारने के लिए बनाई गई थी, या जलियांवाला बाग जो हत-, हत्याकांड है, मैसेकर था, उसके संबंध में थी, या जो रोलट एक्ट इन्होंने पास किया था उसको रिव्यू करने के लिए बनाई गई थी, या जो पैसेंजर्स को असिस्ट करने के लिए बनाई गई थी, जो कामागाटा मारू में उनको खाना प्रोवाइड कराना, प्रोविजन और लीगल चैलेंजेस के लिए। ठीक है, कामागाटा मारू इंसिडेंट जो 1914 के अंदर हुआ, ठीक है, जिसमें कलकत्ता के अंदर जहां पे उनकी याद में आज बजबज मेमोरियल बनाया गया, ठीक है, गोली चली, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, जिनको कनाडा में एंट्री रिफ्यूज की गई थी, जब वो वापस आए कलकत्ता में प्रोटेस्ट किया, वायलेंस हुआ, वहां पे कुछ लोग मारे गए, वो कामागाटा मारू इंसिडेंट है। ठीक है जी, तो इस <coughs> आंसर क्या है जी हमारा इसका? डी, डी आंसर है, डी बिल्कुल। शोर कमेटी जो है कामागाटा मारू के साथ जो लोग थे उनके लिए बनाई गई थी, ठीक है, जहां पर जापानीज जो स्टीमशिप है कामागाटा मारू, जो 376 पैसेंजर्स को लेकर, ठीक है, हांगकांग से कनाडा में वैंकूवर के लिए रवाना होती है, कलकत्ता से हांगकांग, हांगकांग से कनाडा, ठीक है। शोर कमेटी को लोकल इंडियन कम्युनिटी ने सेटअप किया ताकि पैसेंजर्स को असिस्ट किया जा सके और उन्हें लीगल मदद दी जा सके, कुछ न्यायिक और कानूनी थोड़ी बहुत मदद जो है उनकी की जा सके। आगे चलते हैं, ठीक है। अब एक कमीशन है ली कमीशन, जैसे शोर कमेटी थी, ली कमीशन भी अपॉइंट किया गया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया 1923 के अंदर। अब ये क्यों, किस चीज के ऊपर विचार करने के लिए जो है ली कमीशन बनाया गया, ली कमेटी या ली कमीशन जो है बनाया गया लैंड टैक्स और फेमाइन रिलेटेड रिफॉर्म्स के लिए। तो लैंड है, टैक्स है और अकाल पड़ते थे बहुत ज्यादा भयंकर, कई अकाल आए, उनके रिलेटेड सुधार करने के लिए कुछ रिफॉर्म्स के लिए, या Indian public service, superior Indian public services के लिए एथनिक कंपोजिशन के लिए, ठीक है, और एजुकेशन पब्लिक यूनिवर्सिटीज के अंदर उसको रिलेटेड, उसके रिलेटेड था, या जो लॉ टेक्स्ट थे उनको यूरोपियन लॉ टेक्स्ट के साथ जोड़ने के लिए, इंटरप्रिटेशन करने के लिए उनकी, ठीक है, उनके लिए बनाया गया है। हाँ जी, तो क्या आंसर आएगा जी इसका? सूजल जी कह रहे हैं बी, बिल्कुल। इसका आंसर क्या है जी हमारे सामने? B, ethnic composition for the superior of the superior Indian public services, उसके लिए, ठीक है। Next, Lee commission British government ने 1923 में अपॉइंट किया, सारा हमने देख लिया। इन्होंने 1924 में प्रपोज किया कि जो 40% फ्यूचर एंट्रेंट्स है ब्रिटिश के, ठीक है, वो 40% इंडियंस होने चाहिए डायरेक्टली जिनको रिक्रूट किया जाए, और 20% इंडियंस प्रमोट किए जाए प्रोविंशियल सर्विस से, ठीक है। और by the date of independence in 1947 more than half of the service of about 1000 members were Indians, ठीक है, हाई पोजीशंस जिनके पास तब तक थी। इसने रिकमेंड किया था कि 40% सीधे रिक्रूट किए जाएं इंडियंस और 20% प्रमोट किए जाएं प्रोविंशियल उससे, ठीक है, पब्लिक सर्विसेज के अंदर। आगे चलते हैं। Next, which of the following pairs is correctly match? Battle of Kharda, battle of Buxar, battle of Bandiwash और बैटल ऑफ चिल्लियांवाला, इनमें से कौन सी करेक्टली मैच है? Battle of Kharda, battle of Buxar, battle of Bandiwash, battle of Chilianwala. तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो करेक्टली मैच है? हाँ जी, ध्यान से देखिए, ध्यान से। हाँ जी, आंसर क्या आएगा जी इसका? A, battle of Kharda, battle of Kharda, Nizam versus Maratha confederacy, A is the correct answer. Nisha Rana ji देखो मैं लिख तो सकता हूं, बट देखो इसमें स्क्रीन के अंदर ना अगर मैं यहां लिखूंगा तो वो जगह नहीं बचती, सारा खिचड़ी हो जाती है, ठीक है। तो उस वजह से मैंने आगे भी एक दो बार बताया, मैं इसको नहीं मेंशन करता, मैं कर सकता हूं बट वो फिर सारा थोड़ा उस चीज का चक्कर पड़ता है, इस वजह से मैं नहीं लिखता, ठीक है। बैटल ऑफ खारदा हुई सतारह सौ पचानवे में निजाम और मराठास के बीच में, जिसमें निजाम जो है बहुत बुरी तरह हारा, ठीक है। फिर बैटल ऑफ बंदीवॉश आपको पता है फ्रेंच और ब्रिटिश के अंदर, थर्ड कर्नाटिक वॉर, बक्सर जो है, ठीक है, सतारह सौ चौसठ में जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जहां पे मुनरो था, दूसरी तरफ मीर कासिम था एक, ठीक है, पूरा ट्रिपल बना हुआ था पूरा, ठीक है उनका। और बैटल ऑफ चिल्लियांवाला जो था, ठीक है, सेकंड एंग्लो सिख वॉर में चिल्लियांवाला रीजन जो आज पंजाब, पाकिस्तानी पंजाब के अंदर है, ठीक है। चलो जी, <laughs> ये आपका था आज का लेक्चर। सो मैं उम्मीद करता हूं आपको क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे लगे होंगे। ऐसे ही क्वेश्चन लेकर आगे भी मैं आता रहूंगा। सो धन्यवाद, जितने भी दोस्त मित्र साथी साथ जुड़े रहे, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। हम मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर के अंदर। अभिषेक पराशर, नमीशा, अंजू, स्पाइडर, अरुणा, सूजल, जितने भी दोस्त हैं सबका शुक्रिया। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर के अंदर। धन्यवाद, thank you ji, thank you Amit Kumar ji, thank you, thank you ji, take care.